तो भैया जी का कैसे सब बढ़िया। देखिए क्या है ना, कुछ दिन पहले हम जो है एक वीडियो बनाए थे Bajaj Finance लोन से रिलेटेड, पर्सनल लोन से रिलेटेड, और कितने टाइप के लोन होते हैं, क्या प्रोसेस होता है और क्या उसमें बेनिफिट्स हमें दिए जाते हैं। तो अगर आप वो लोन लेने की सोच रहे हैं तो link in the description box video वाला, जिसमें हमने ये सारी चीजें डिस्कस की हैं, और वीडियो के लास्ट में भैया यहाँ पर कहीं भी हम चिपका देंगे, देख लीजिएगा। अब अगर इस वीडियो की बात करें तो इस वीडियो में बेसिकली उस लोन पर लगने वाले जो भी फी एंड चार्जेस है, हिडन फी एंड चार्जेस भी, ओके, तो ये डिटेल से इस बारे में बात करेंगे क्योंकि ये चीज आपको पता होना चाहिए। तो क्या है ना भैया, लोन लेने के बाद जब ये चार्ज वगैरह लगता है ना तो फिर लगता है भैया कैसे, मतलब ऐसे कैसे लगा दिया, इतना पैसा दे रहे थे, इतना कैसे ले रहा है, तो ऐसा कुछ जो है वो आपके साथ हो सकता है। तो का समझ गए ना, आइए शुरू कर। तो सबसे पहले अगर इंटरेस्ट की बात करें तो देखिए यहाँ पर जो इंटरेस्ट आपको लगाया जाता है वो है ग्यारह परसेंट से लेके पैंतीस परसेंट पर एनम, यानी इसके बीच में आपको इंटरेस्ट लगता है। अब ये डिपेंड करता है आपके सिविल स्कोर पर, सिविल स्कोर जैसा होगा उस हिसाब से आपका इंटरेस्ट यहाँ पर बनेगा। उसके बाद आता है प्रोसेसिंग फी। जब आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं ना तो जितने भी अमाउंट का आपका लोन सेंक्शन होता है तो उस अमाउंट का थ्री पॉइंट नाइन थ्री परसेंट आपको प्रोसेसिंग फी देना पड़ता है, जिसमें आपका टैक्स जो है वो इंक्लूड है। फिर आता है फ्लेक्सी फी। अब देखिए पिछले वाले वीडियो में जिसमें हमने आपको बताया था कितने टाइप के लोन यानी पर्सनल लोन जो है वो Bajaj Finance आपको प्रोवाइड करता है। ओके, तो यहाँ पर तीन तरह का लोन जो है वो आपको देता है Bajaj Finance, जिसमें दो जो होता है वो फ्लेक्सी लोन के अंतर्गत आते हैं और एक जो है वो टर्म लोन। टर्म लोन जो है वो बेसिकली जो हमारा नॉर्मल लोन होता है भैया, मतलब बैंक से आपको पैसा मिला और फिर अगले महीने से आपका ईएमआई वगैरह चालू। लेकिन फ्लेक्सी लोन का जो है प्रोसेस थोड़ा अलग होता है, उस वीडियो को देख लीजिएगा, बाकी सारा चीज आपको समझ आ जाएगा। यहाँ पर अगर फी की बात करें तो ये जो फी कैटेगरी है, यानी यहाँ पर जो कंडीशन है फी के, ये फ्लेक्सी वेरिएंट लोन पर ही लागू होता है। और ये किस तरह से लागू होता है, देखिए अगर आपका लोन अमाउंट दो लाख रुपए से कम है तो आपको यहाँ पर फ्लेक्सी फी देना पड़ता है, वो है एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। अब देखिए जितना भी यहाँ पर फी है ना, सब में एक रुपया जो है ये छोड़ दिए हैं, तो हम राउंड फिगर आपको बताएंगे, यानी एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए मतलब दो हजार रुपया आपको क्या देना पड़ेगा, फ्लेक्सी फी देना पड़ेगा। उसी तरह से अगर दो लाख और चार लाख के बीच में आपका लोन अमाउंट होता है तो फिर आपको चार हजार रुपए फी देने पड़ेंगे। और वही अगर आपका लोन अमाउंट चार लाख से छह लाख के बीच में होता है तो यहाँ पर आपको छह हजार रुपए फ्लेक्सी फी देने पड़ेंगे। बाकी भैया यहाँ पर पूरा लिस्ट हम छाप दिए हैं, आप देख लीजिए कितने लोन पर कितना फ्लेक्सी फी आपको लग सकता है और इनमें जो है टैक्स इंक्लूड है। फिर आता है बाउंस चार्ज। अगर किसी कारणवश आपका पेमेंट जो है वो मतलब नहीं हो पाता है तो यहाँ पर आपको चार्ज देने पड़ेंगे पर बाउंस्ड, यानी जितनी बार आपका पेमेंट बाउंस करेगा उतनी बार आपको सात सौ रुपए से लेके बारह सौ रुपए पर बाउंस्ड चार्ज देना पड़ जाएगा। तो भैया पेमेंट जो है ना वो आपको एकदम टाइम टू टाइम करना पड़ेगा अगर ये चार्ज से आप बचना चाहते हैं। उसके बाद आता है प्री पेमेंट चार्ज। अब इस चीज को समझना बहुत जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से समझते हैं तो आपको अच्छा से समझ में आएगा। देखिए प्री पेमेंट में क्या होता है ना, जो भी आपका लोन अमाउंट है, मान लेते हैं पांच लाख का आपका लोन अमाउंट है और वो पूरा पैसा आप चाहते हैं कि भैया हम चुका दें, वो भी समय से पहले, यानी जो हमने लोन लिया है उसका चुकाने का टाइम जो है वो तीन साल का है ईएमआई के थ्रू। ओके, पर महीना जो है वो हमारा ईएमआई जा रहा है, तीन साल में भैया चुकता हो जाएगा, ऐसा कुछ है। मान लेते हैं कहीं से आपके पास पैसा उसा आ गया, किस्मत मान लेते हैं आपका चमक गया, इधर उधर से लॉटरी वोटरी लग गया, कोई फैंटेसी वैंटेसी वाला खेले आप, तो फिर क्या होता है कि आप बोलते हैं भैया इस लोन से छुटकारा पाते हैं और उसके बाद आप पूरा पैसा और समय से पहले आप देते हैं, तो फिर आपको यहाँ पर four point seven two percent क्या देना पड़ेगा, चार्ज देना पड़ेगा। जितना भी आपका आउटस्टैंडिंग बैलेंस यानी जो लोन आपका जो लोन अमाउंट होगा जितना भी बचा हुआ है उसका 4.72%। उसके बाद आता है पार्ट प्री पेमेंट। अब इसमें क्या होता है भैया, मान लेते हैं कि आप 5 लाख रुपए का लोन लेते हैं, ठीक है, और उस लोन का एक अमाउंट यानी अढ़ाई लाख रुपए आपके पास कहीं से आ जाता है, भैया लॉटरी वोटरी लग गया, ऐसे वैसे कहीं से पैसा आ गया, और फिर आप सोचते हैं भैया ये जो 5 लाख रुपए हम लोन लिए हैं ना, अढ़ाई लाख रुपए क्या करते हैं हम पूरा चुकता कर देते हैं, तो इससे क्या होगा, हमारा इंटरेस्ट जो है वो कम हो जाएगा। ओके, तो ये सोचकर आप क्या करते हैं, आधा पैसा वापस करने का ठान लेते हैं। और अगर आप ऐसा करते हैं तो Bajaj Finance ये कहता है देखो भैया वो जो आप पैसा आधा वापस करना चाहते हैं ना, चलो ठीक है हम आपका ले लेंगे, लेकिन क्या है ना जो आपका बचा हुआ आउटस्टैंडिंग बैलेंस होगा उस पर हम 4.72% क्या करेंगे, चार्ज लेंगे। ओके, ये तीनों कैटेगरी में लागू होता है, यानी इनके टर्म लोन में भी, फ्लेक्सी टर्म लोन में भी और फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन में भी। I think आप समझ गए होंगे कि Bajaj Finance आपसे क्या कह रहा है और कहना क्या चाह रहा है। या फिर हम थोड़ा सा और आसान शब्द में आपको समझाते हैं। देखिए, जो आपका टर्नओवर टाइम होता है, यानी आपने जो लोन लिया है उसका टाइम पूरा चुकाने का, मान लेते हैं कि 3 साल है, 3 साल में आपको ये 5 लाख रुपए जो है ईएमआई भर भर के जो है वो चुका देना है। लेकिन जो आपका टर्नओवर टाइम है यानी लास्ट टाइम है, उससे पहले अगर आप अमाउंट पे करते हैं, चाहे वो आप पूरा पैसा पे करें, अगर पूरा पैसा पे करते हैं तो वो, वो फोर्स क्लोज्ड कैटेगरी में आ जाता है, तो उस पर भी आपको चार्ज देना पड़ता है, 4.72% चार्ज लगेगा। और अगर आप आधा पैसा देते हैं तो भी आपको ये चार्ज देना पड़ेगा। उम्मीद करते हैं कि ये जो पार्ट प्री पेमेंट है और प्री पेमेंट है, ये दोनों आप समझ गए होंगे। अब अगला जो चार्ज है उसके तरफ देखते हैं, जो कि है पैनल चार्ज। पैनल चार्ज के अंतर्गत अगर आपको पेमेंट करने में डिले हो जाता है, लेट हो जाता है, तो जितने दिन तक आप ये लेट वाला प्रोसेस कर रहे होंगे, यानी मान लेते हैं कि आज हमको पेमेंट करना था अपना ये लोन वाला, और हम क्या किए कि आज पेमेंट नहीं किए। अब पेमेंट नहीं करने का मतलब कि हमारा जो एक बाउंस चार्ज लगना था वो तो भैया लगेगा ही लगेगा, और उस पर ऐड हो जाएगा मेरा पैनल चार्ज भी। अब जितने दिन तक हम ये पेमेंट नहीं करेंगे उतने दिन तक 8 रुपए से 12 रुपए पर डे के हिसाब से क्या होगा, जुड़ता चला जाएगा। ठीक है, तो बाकी आप समझदार हैं। फिर आता है स्टैम्प ड्यूटी, तो ये लगता है वही 20 रुपए या फिर 25-30 रुपए ऐसे कुछ होता है, तो वो आपको देना पड़ता है चार्ज। एनुअल मेंटेनेंस चार्ज यहाँ पर जो टर्म लोन है उस पर एप्लीकेबल नहीं होता है। ओके, लेकिन जो आपका फ्लेक्सी टर्म लोन है और जो आपका फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन है, इस पर जो है चार्जेस लागू होते हैं। ये कैसे काम करता है, इस एनुअल मेंटेनेंस चार्ज को सीधे शब्दों में अगर समझाने की कोशिश करें ना, तो देखिए जो भी आपको सर्विस प्रोवाइड किया जा रहा है यानी आपको दिया जा रहा है, तो उसका एक मेंटेनेंस चार्ज जो है ये आपसे लिया जाता है। अब ये चार्ज जो है ये कोई भी ले सकता है। फॉर एग्जाम्पल कि आपके घर में जो है वो फिल्टर लगा हुआ है, और फिल्टर में क्या होता है कि उसमें एक चार्जेस जो है वो ऐड होते हैं, जिसमें आपको अगर आप वो ले लेते हैं सर्विस तो फिर जाकर आपको इतना पैसा देना पड़ेगा। एंड then क्या है कि फिर आपको एक साल के लिए वो सर्विस जो है वो मिलते रहेगा, मतलब जो भी आपका फिल्टर वगैरह है चेंज वगैरह करना, ऐसा कुछ। ओके, हमारे यहाँ लगा हुआ है फिल्टर, तो इसलिए हमको मतलब ऐसा कुछ जो है हमारे साथ होता है, तो भैया हम सोचे कि ये अच्छा एग्जाम्पल होगा आपको समझाने के लिए। अब यहाँ पर ये जो चार्ज है Bajaj Finance किस तरह से ले रहा है इसको समझते हैं। देखिए ये जो Bajaj Finance के द्वारा फ्लेक्सी टर्म लोन और फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन प्रोवाइड किया जाता है, इस लोन में बेसिकली ये फैसिलिटी है, थोड़ा सा मुझे ये चीज बताना पड़ेगा ओके, इस चीज को समझाने के लिए।
तो इसमें अलग अलग फैसिलिटी है। जैसे अगर हम हाइब्रिड लोन की बात करें तो वहां पर क्या है कि मान लेते हैं कि आपको पांच लाख रुपए का लोन सेंक्शन हुआ है और आपको इसमें यह फैसिलिटी मिल जाता है कि जरूरी नहीं है कि ये पूरा पांच लाख आप रुपए निकाल ही लें। आपका मन है एक लाख रुपए निकालने का, क्योंकि काम ही इतने का है, तो आप एक लाख रुपए निकाल सकते हैं। बाकी जो आपका चार लाख रुपए होगा ये आपके लोन अकाउंट में जमा रहेगा। ओके, और जो आपका इंटरेस्ट बनेगा वो सिर्फ और सिर्फ वो आपका जो एक लाख रुपए आपने निकाला है उस पर बनेगा। तो ये एक जो यहां पर आपको फैसिलिटी दिया जाता है, तो यहां इसी चीज का जो है एनुअल मेंटेनेंस चार्ज लिया जाता है। दूसरी बात यहां पर यह आती है कि अगर आप ये पूरा पांच लाख रुपए निकाल लेते हैं और फिर आप बोलेंगे कि भैया अब ये चार्ज कैसे लेंगे। देखिए, जब भी आप Bajaj Finance के थ्रू लोन लेने की कोशिश करते हैं या फिर लेते हैं, बात क्या होती है कि ये आपका बैंक अकाउंट जो है लिंक करवा लेते हैं और जब लिंक हो जाता है तो जब आप पैसा निकाल लेंगे और एनुअल मेंटेनेंस चार्ज देने का जब टाइम आएगा, साल में एक बार लगता है ये, ओके, तो उस टाइम पर ये आपके बैंक अकाउंट से डायरेक्टली जो एनुअल मेंटेनेंस चार्ज है वो काट लिया जाएगा। और ये चार्ज कितना देना पड़ेगा आपको, 0.295%। अब ये परसेंटेज जो है जो आपका विड्रॉवल अमाउंट है उस पर लगेगा। उसके बाद आता है ब्रोकन पीरियड इंटरेस्ट और इसी को कहा जाता है प्री ईएमआई इंटरेस्ट। अब इसका मतलब ये होता है कि जब आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा जो मतलब टाइम का है उसका खेला है। देखिए, अगर आप लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं और अप्लाई करने के बाद जो आपका ईएमआई सेंशन मतलब ईएमआई का जो टाइमिंग बन रहा है, ओके, अगर वो मोर देन थर्टी डेज से ज्यादा बन रहा है तो यहां पर आपसे एक चार्ज लिया जाता है। ओके, और ये किस तरह से आपसे लेते हैं, जो आपका टर्म लोन इनका होता है तो ये डायरेक्टली जो आपका लोन अमाउंट होता है उससे डिटेक्ट कर लिया जाता है फर्स्ट। दूसरा यहां पर जो है आपका फ्लेक्सी टर्म लोन जो होता है या फिर आपका फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन होता है, इसमें क्या होता है जो आपका फर्स्ट ईएमआई बनेगा उसी में आपका ये ब्रोकन पीरियड इंटरेस्ट जो है वो ऐड करके और वो आपका पहला जो ईएमआई होगा वो लिया जाता है, और जिस कारण से आपका पहला ईएमआई जो है वो थोड़ा ज्यादा होता है। दूसरा जो सिनारियो है उसके अंतर्गत अगर तीस दिन से कम का आपका ये ईएमआई बन रहा है तो इसमें भी वही कंडीशन है, जो चार्ज वगैरह है वो जो एक्चुअली नंबर ऑफ डेज है तो उसके बेसिस पर जो है वो आपसे लिया जाता है, लेकिन चार्ज भैया दोनों कंडीशन पर आपको देना पड़ता है। फिर आता है स्विच फी। अब इनके ये जो तीन लोन है, अगर आपको जो फ्लेक्सी टर्म लोन हो गया या फिर फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन हो गया, आपको जो है हाइब्रिड लोन अच्छा लग रहा है लेकिन आपने टर्म लोन लिया हुआ है और आप चाहते हैं कि उस लोन में उस लोन से स्विच करके जो है हाइब्रिड लोन में आ जाए, ऐसे कंडीशन में आप क्या कर रहे हैं कि एक कैटेगरी से दूसरे कैटेगरी में आ रहे हैं और ऐसे कंडीशन में आपको अप टू 1.18% जो भी आपका लोन अमाउंट होगा उस पर लगेगा। फिर आता है कैश कलेक्शन हैंडलिंग चार्ज। मान लेते हैं कि आप Bajaj Finance के जो भी सर्विस प्रोवाइडर हैं आप वहां पर जाते हैं, जो इनका स्टोर वगैरह है जो भी है, ओके, और वहां पर जाकर आप इसका जो अपने लोन का ईएमआई क्या करते हैं, कैश में पेमेंट करते हैं इनके एजेंट के थ्रू, तो यहां पर आपको एक सौ सतहत्तर रुपए चार्ज देने पड़ेंगे। उसके बाद आता है कैश डिपॉजिट चार्ज। अगर आप अपने लोन अमाउंट का जो ईएमआई है वो कैश में डिपॉजिट कर रहे हैं तो पचास रुपए आपको चार्ज देने पड़ेंगे। और ये जो पचास रुपए कैश डिपॉजिट ये आपको तब लगेगा जब ये कैश पेमेंट आप कहां से, ब्रांच से कर रहे हैं, किसी भी ब्रांच वगैरह से जो है वो कर रहे हैं, तो फिर आपको ये पचास रुपए देना पड़ेगा। बाकी कुल मिलाकर इतने ही चार्जेस वगैरह जो है हैं।
जो कि आपको देने पड़ सकते हैं अगर आप एक छोटी सी भी गलती करते हैं लोन लेने के बाद। तो, तो भैया जी उम्मीद करते हैं कि जितने भी फी एंड चार्जेस हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। बाकी अगर आपके मन में किसी भी तरह का कोई सवाल है इस फी एंड चार्जेस से रिलेटेड या फिर Bajaj Finance के थ्रू जो पर्सनल लोन दिए जा रहे हैं इससे रिलेटेड, नीचे comment बॉक्स खुला हुआ है भैया, एकदम छाप दीजिए यहाँ से उतार कर कहाँ, नीचे comment बॉक्स में। बाकी यहाँ पर अगर ये जो लोन दिए जा रहे हैं तीन तरह के, इसके बेनिफिट्स की बात की जाए तो उसका जैसा कि हम आपको कहें नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या मिल जाएगा, लिंक मिल जाएगा, और यहाँ पर भी हम चिपका दिए हैं, तो आप इस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। और फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही किसी क्या टॉपिक के साथ आपसे।